हाँ जी, ladies and gentleman, boys and girls, welcome you all to this video. Prelim special few minutes series में बात करेंगे G20 के बारे। G20 के बारे में पहले भी बहुत बात कर चुका हूं, लेकिन G20 के बारे बात बार बार करनी जरूरी क्यों है? क्योंकि आपका प्रीलिम्स पास में है। अब आप जानते ही हैं भारत के पास G20 की प्रेसिडेंसी है और कई सारे आर्टिकल्स, कई सारे न्यूज topics G20 से रिलेटेड रिपीटेडली हम देख रहे हैं। तो मैं कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से डिस्कस करना चाहता हूं जो कि आपको G20 के बारे में पता होनी चाहिए। जैसे कि G20 देशों का नाम कैसे याद रखें, क्या ट्रिक है G20 देशों का नाम याद रखने के लिए, उसके बाद G20 का लोगो क्या है, G20 का थीम क्या है, क्या सिग्निफिकेंस है, ये सब बातें फैक्चुअल चीजें हैं। मेरा कंसर्न ये है कि अगर इत-, ऐसे सवाल आपको पूछे जाते हैं, मैं बार-बार कहता हूं कि ये इजी क्वेश्चंस होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड हो, थीम से रिलेटेड हो, G20 के लोगो से रिलेटेड हो, तो मैं यही चाहता हूं कि आपका यह सवाल गलत ना हो। इसके कारण मैंने ये वीडियो बनाया है, छोटा सा वीडियो होगा, फटाफट हम देखेंगे कौन से ऐसे कंसेप्ट्स हैं G20 से पर्टिनेंट जो कि हमको पता होने चाहिए हमारे Prelims 2023 के पर्सपेक्टिव से। आगे बढ़ने से पहले यही इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि आप सबकी डिमांड पे, पॉपुलर डिमांड पे हम फिर से prelims PYQ marathon session लेके आ रहे हैं इस संडे से, यानी कि कमिंग संडे से 19 फरवरी से हिस्ट्री का prelims PYQ marathon session होगा। कंवल सर, अ, ओपनिंग करेंगे इस, अ, PYQ marathon session की, और ये 19 फरवरी से लेके 2 अप्रैल तक रहेगा। ये शेड्यूल आपके सामने दिया गया है, प्लीज नोट कर लेना। संडे को दोपहर 12 बजे हम लाइव टेलीकास्ट करेंगे। चलिए, तो पहले तो हम वेलकमिंग इंडिया G20 presidency. अब आपको ये पता होना चाहिए कि यहां पे जो आप देख रहे हैं G20 Bharat 2023 India, ये तो है लोगो, ये तो है इस साल का लोगो G20 का, और ये Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future, ये क्या बनता है? ये G20 की थीम है फॉर द ईयर 2023। ये आपको बात पता हो। पहले तो लोगों के बारे में बात करें तो देखिए लोगो, लोगो में फिर से अभी हम पीछे जाके इमेज देखते हैं। अगर एक बारी आप यहां पे देख रहे हैं G20 का लोगो, यहां पे आपको नीचे कमल का फूल दिखाई दे रहा है, यहां पे कमल के फूल के ऊपर आपको प्लैनेट दिखाई दे रहा है। अब G20 के लोगों में आप कौन से कलर्स देख पा रहे हैं? जो हमारे राष्ट्रीय फ्लैग के जो कलर्स हैं, सैफरन हो गया, व्हाइट हो गया, ग्रीन हो गया, ब्लू हो गया। अब ये कलर्स दर्शाते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं with the planet earth also. अब यहां पे आप कमल का फूल देख रहे हैं। कमल के फूल की बात, क्या खास बात है कमल के फूल की? देखिए कमल का फूल, लोटस फ्लावर, सिग्निफिकेंस ये है कि कमल का फूल उभरता है, निखरता है मिट्टी से, जहां पे चीकड़ होता है, मड होता है। तो कहीं ना कहीं ये हमारा जो लोगो है वो यही अप्रोच दिखाने की कोशिश कर रहा है कि अभी दुनिया में बहुत गंदगी है, वातावरण में बहुत गंदगी है, अभी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड बहुत सारी हम बातें कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेवल्स जो हैं, ग्रीन हाउस गैसेस लेवल्स जो हैं वो बहुत बढ़ रहे हैं। तो कैसे इतनी गंदगी के बावजूद भी कमल के फूल की तरह जो दुनिया है वो उभर सकती है एक प्योरिटी के साथ, कैसे दुनिया का पुनर्जन्म हो सकता है, रीबर्थ हो सकता है भारत की प्रेसिडेंसी में। तो ये जो कलर्स हैं, ये जो लोगो है, ये बात दर्शाते हैं। और वेरी एप्टली ये जो हमारी इस बार G20 की प्रेसिडेंसी है, इसमें क्लाइमेट चेंज के एजेंडा को हम बहुत वोसिफरसली अडॉप्ट कर रहे हैं, राइट। और below the G20 logo is written Bharat. अगर आप यहां पे देखेंगे भारत लिखा हुआ है। एक और इमेज आपको मैं दिखाऊंगा आगे जाके, भारत जो लिखा हुआ है ये आपको बात पता हो, ये देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है। प्लीज नोट डाउन करें, ये बातें आपको सुनने में बहुत ईजी लगेंगी कि सर इसमें तो कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन आएगा और वहां पे हमारा गलत हो जाता है हमको, क्योंकि उसका आंसर पता नहीं होगा कि क्या मार्क करना है क्या नहीं मार्क करना है। वहां पे आप एलिमिनेशन मेथड भी नहीं अप्लाई कर पाएंगे। अब यूपीएससी की आदत है, यूपीएससी कुछ भी पूछ सकता है, है ना। अब ये लोगो है, लोगो को ध्यान से देखिए, यहां पे नीचे ध्यान से देखिए कौन से कौन से कलर्स हैं। कलर्स आपके साथ मैंने शेयर करे हैं। नीचे लोटस का फ्लावर है, लोटस के फ्लावर के ऊपर प्लैनेट बना हुआ है, क्या थीम है, क्या लोगो है, क्या किस चीज में लिखी गई, आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। नाउ अब थीम की बात करें, भारत की जो G20 प्रेसिडेंसी की थीम है वासुदेव कुटुंबकम, यानी कि one earth one family one future, यानी कि सब कुछ बहुत इंटरकनेक्टेड है। चाहे वो हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, हम पशु पक्षियों की बात करें, प्लांट्स की बात करें, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की बात करें, कि जिंदगी जो है इन सब पे निर्भर करती है। यानी कि हम पेड़ पौधों के बिना कुछ नहीं है, पेड़ पौधे इंसानों के बिना कुछ नहीं है, एवरीथिंग इज इंटरकनेक्टेड। ये आपको बात पता हो कि जहां तक वासुदेव कुटुंबकम की बात आती है, ये कहां से ड्रॉ करा गया है? ये ड्रॉ करा गया है ancient Sanskrit text of the Maha Upanishad. Please note down करें, ऐसे सवाल आपको पूछे जा सकते हैं, कौन से उपनिषद से कौन सी चीज उठाई गई है, ये बात आपको पता हो। आपको ये भी पता हो कि ये जो थीम है one earth one family one future, क्योंकि हम प्रो प्लैनेट अप्रोच के साथ G20 प्रेसिडेंसी में हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हम क्लाइमेट चेंज की बातें यहां पे कर रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बातें कर रहे हैं, तो हमारे एजेंडा में प्रो प्लैनेट इश्यूज जरूर रहेंगे। और ये जो अप्रोच है प्रो प्लैनेट की, ये कॉस्मोपॉलिटनिज्म अप्रोच के साथ, यानी कि वासुदेव कुटुंबकम की जो हम बात कर रहे हैं, इंटरकनेक्टेड अप्रोच के साथ काफी सिंक्रोनाइज में रहता है। और ये थीम स्पॉटलाइट करता है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, यानी कि लाइफ की बात करें, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा एक लोकसभा डिबेट में मोदी जी ने एक जैकेट पहना था, वो जैकेट जो था वो रिसाइकेबल मटेरियल से बनाया गया था। तो कहीं ना कहीं हम ऐसा लाइफस्टाइल अडॉप्ट करें जो कि अगेन सस्टेनेबल डेवलपमेंट को रिफ्लेक्ट करता है, प्रो एनवायरनमेंट अप्रोच को रिफ्लेक्ट करता है, ऐसी चीज़ें पहने, ऐसी चीज़ें यूटिलाइज करें जो कि जो कार्बन डाइऑक्साइड का फुटप्रिंट है एटमॉस्फेयर में, एनवायरनमेंट में, वो कम कर सकता है। तो कहीं ना कहीं हमको ये जो लाइफस्टाइल है, जो कि थोड़ा प्रो एनवायरनमेंट लाइफस्टाइल है, वो इंडिविजुअल बेसिस पे भी और नेशनल बेसिस पे भी हमको अडॉप्ट करना पड़ेगा। हमको लीड लेना पड़ेगा कि कैसे हम ये सस्टेनेबल सॉल्यूशंस अडॉप्ट करके बाकी देशों को भी प्रेरित कर सकते हैं। तो ये G20 के थीम का पार्ट है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये बात भी आपको पता हो। फिर से लोगो देख लेते हैं, ये आपके सामने लोगो है G20 का, नीचे भारत लिखा हुआ है, भारत देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है, ये आपको बात पता हो। देन G20 की थीम, ये थीम है, थीम यहां पे देख सकते हैं, Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. मैं बार बार बोली जा रहा हूं ताकि आपके सबकॉन्शियस में ये बातें फीड हो सकें, ताकि आपको एग्जाम के टाइम पे याद हो कि ये मेरा क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। सर ने इस वीडियो में रिपीटेडली ये बातें बहुत बार कही थी। अच्छा, उसके बाद G20 में कुछ गेस्ट्स को इनवाइट करा गया है, तो कौन से ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसमें G20 इस साल प्रेसिडेंसी में भारत के पास जो प्रेसिडेंसी है तो कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को इनवाइट करा गया है। अब काफी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आपको पता हो कि अफ्रीकन यूनियन को भी इनवाइट करा गया है, ये इंपॉर्टेंट बात है। उसके अलावा UN, IMF, World Bank, WHO, ये हर साल कहीं पे भी G20 प्रेसिडेंसी हो, कहीं पे भी G20 का बैठक होती है वहां पे ये ऑर्गेनाइजेशंस पे रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं। आपको ये बात पता हो कि भारत की G20 प्रेसिडेंसी में भारत का एक बहुत इंपॉर्टेंट एजेंडा होगा कि कैसे अफ्रीकन यूनियन को भी G20 में मेंबरशिप मिल सके। और उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट इंडिपेंडेंट कंट्रीज जिनको इनवाइट किया गया है, गेस्ट कंट्रीज, यानी कि ये वो देश हैं जो कि G20 का हिस्सा नहीं है। Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain, UAE. अब इनको याद करने के लिए एक्रोनिम की जरूरत नहीं है। G20 के देशों को कैसे याद रखा जाए उसके लिए एक एक्रोनिम जरूर आपके सामने मैं लेके आऊं, जो कि आपको बहुत जल्द अभी बताऊंगा इस वीडियो में कुछ ही मिनट में। लेकिन आपको पता हो कि कुछ गेस्ट कंट्रीज को भी इन्वाइट करा गया है इस बैठक में। फिर हमको पता हो G20 का ट्रॉयका के बारे। अब G20 का देखिए कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट तो है नहीं। अब क्योंकि अब G20 की प्रेसिडेंसी भारत के पास है 2023 में, तो डेफिनेटली अभी सेक्रेटेरिएट यहाँ पे होगा। अगले साल G20 की प्रेसिडेंसी ब्राजील के पास होगी। तो ये जो सेक्रेटेरिएट है रोटेट करता रहता है, जिस देश के पास G20 की प्रेसिडेंसी होगी उसी देश के पास सेक्रेटेरिएट होगा। G20 का कोई परमानेंट चार्टर नहीं है, कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है। ट्रॉयका की बात आती है, यानी कि तीन देश, जिस यानी कि एक देश इंडोनेशिया जिसके पास पिछले साल G20 की प्रेसिडेंसी थी, आज भारत के पास है और आने वाले यानी कि अगले साल में ब्राजील के पास होगी। 2025 में किसके पास होगी G20 की प्रेसिडेंसी, बताइए जरा कमेंट सेक्शन में, मैंने इसके बारे में पहले भी आपको बताया हुआ है। Now how does G20 works? तो G20 के दो पैरेलल ट्रैक्स होते हैं, एक तो होता है फाइनेंस ट्रैक और एक होता है शेरपा ट्रैक। ये बातें आपने पढ़ी होंगी पहले, मैं ये नहीं कह रहा आपने नहीं पढ़ी, लेकिन अगेन मैं ये क्यों रिपीट कर रहा हूं, बिकॉज इंपॉर्टेंट बनता है हमारे Prelims 2023 रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो G20 में दो ट्रैक्स आते हैं, एक फाइनेंस ट्रैक और एक शेरपा ट्रैक। तो यानी कि जो फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं या हर एक कंट्री के जो इंडिविजुअल सेंट्रल बैंक गवर्नर्स हैं वो इस फाइनेंस ट्रैक डिस्कशन को लीड करते हैं, और G20 प्रोसेस जो है that is led by the Sherpas of the member countries, जो कि पर्सनल एमिसरीज होते हैं of the leaders of the heads of the states. अब कौन है शेरपा G20 की प्रेसिडेंसी के, भारत के कौन शेरपा बने हैं वो भी आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो ये जो शेरपास अपॉइंट किए जाते हैं, ये जो पर्सनल एमिसरीज अपॉइंट किए जाते हैं by the heads of the state, ये पूरी नेगोशिएशंस को ओवरसी करते हैं over the course of the year. ऐसा नहीं है कि G20 की जो मीटिंग है केवल 9 या 10 सितंबर 2023 को होगी, उसके अलावा कोई मीटिंग नहीं होगी। आपको पता है लगभग 200 से ज्यादा मीटिंग्स रिलेटेड टू G20 इस साल में भारत में 50 से ज्यादा शहरों में होने वाली है। तो जो भी नेगोशिएशंस रहेगी, जो भी बातचीत रहेगी, जो भी कंसेंसस बनेगा, वो फाइनली वो फाइनल G20 मीटिंग में जो कि 9 से 10 सितंबर 2023 को है, वो वहां पे अडॉप्ट किया जाएगा, जिसमें शेरपास का बहुत इंपॉर्टेंट योगदान रहेगा। तो आपको यह भी पता हो कि 18वां G20 का जो बैठक है, होस्ट सिटी कौन सी है, वो न्यू दिल्ली है। G20 से रिलेटेड इवेंट्स तो 200 से ज्यादा होने वाले हैं भारत में, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी में 50 से ज्यादा शहरों में G20 के ये इवेंट्स होने वाले हैं। लेकिन सबसे बड़ी बैठक G20 की of the heads of the state, heads of the state यानी कि जहां पे प्रधानमंत्री, president of the respective countries बैठे होंगे, वो कहां पे होना है, वो न्यू दिल्ली में होना है 9 से 10 सितंबर 2023 में। ठीक है, ये बात आपको पता हो। तो अगेन यहां पे कौन से कौन से देश G20 के आते हैं, यहां पे आपके सामने इमेज बनी हुई है। मैं आपको भी ट्रिक के बारे में बताऊंगा towards the end of the video कि कैसे G20 देशों को याद रखना है। Again factual information, G20 को स्थापित करा गया था 1999 में एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद। उसके बाद अगेन 2008 में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, तो उसके बाद और गंभीर तरीके से G20 देशों के जो हेड्स ऑफ द स्टेट है वो डिस्कशन करते हैं, इकोनॉमिक इश्यूज के बारे में डिस्कशन काफ़ी होती है। लेकिन over the period of time since 2008 हम देख सकते हैं कि apart from economic issues, climate related issues जो हैं, एनर्जी रिलेटेड इश्यूज जो हैं, उसके ऊपर भी डिस्कशन करी जा रही है। ठीक है, और इनफैक्ट 2008 से हम देख रहे हैं कि G20 की जो मीटिंग्स हैं वो और ज़्यादा पीरियोडिक हो रही हैं at the level of the heads of the state. और since 2011 G20 summit is held annually under the leadership of the rotating presidency. पहले आपको मैं फिर रिपीट करूंगा, मोस्टली जो इश्यूज जिसके बारे डिस्कशन करी जाती थी वो अर्थव्यवस्था के इश्यूज थे, लेकिन अभी और भी बहुत अहम मुद्दे हैं जिनके ऊपर डिस्कशन करी जाती है, व्यापार हो, क्लाइमेट हो, वातावरण हो, एनर्जी हो, etcetera etcetera. Now very importantly, the trick to remember G20 countries. Guruji Sita अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। अब आज वैसे वैलेंटाइन डे भी है, तो अब सीता कौन है कौन नहीं है वो मत पूछने बैठ जाना। तो ये ट्रिक है, ये ट्रिक मैंने अपने आप नहीं बनाई है, आपको ये भी बात मैं ऑनेस्टली बता दूं, ये मैं ऑनलाइन सर्च कर रहा था कि कैसे मैं आप सबके साथ, कैसे मैं अपने बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकूं G20 देशों का नाम याद रखने के लिए। तो मैंने कुछ ऑनलाइन वेबसाइट्स में देखा, तो वहां पे एक वेबसाइट का फेसबुक पेज मेरे सामने खुला, कोई यूनिफाइड IAS अकेडमी करके इस, इस इंस्टीट्यूट का नाम है, जिन्होंने ट्रिक यहाँ पे हमारे सामने रखी थी। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। देखिए, इन्फॉर्मेशन बांटनी चाहिए, जितनी इन्फॉर्मेशन शेयर करो वो अच्छी बात है। आज के टाइम पे हर एक चीज़ गूगल पे अवेलेबल है, यूट्यूब पे अवेलेबल है, राइट। तो I would give credit to this academy, Unified IAS Academy, जिन्होंने यहाँ पे ये ट्रिक हमारे सामने रखी है। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। तो गुरुजी यानी कि गुरु Germany, USA, Russia, UK, जी यानी कि जापान और इंडिया, सीता सऊदी, इंडोनेशिया, तुर्की और ऑस्ट्रेलिया, अब Argentina, Brazil, SSC South Korea, South Africa, Canada, FCI France, China, Italy, में, यानी कि मेक्सिको और यूरोपियन यूनियन। तो गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। ये ट्रिक है G20 देशों को याद रखने के लिए। और आपको यह भी बात पता हो जाने से पहले, अब आपने कई जगह पे पोस्टर्स देखे होंगे that the mother of democracy is the president of the G20, यानी कि मदर ऑफ डेमोक्रेसी यहां पे भारत को कहा जा रहा है। तो हो सकता है आपसे पूछा जाए कि mother of democracy, India the mother of democracy, ये किताब किसने पब्लिश करी है? तो आपको ये बात पता हो, वैसे रिसेंटली अभी दिसंबर 23-24 दिसंबर 2022 की बात है कि ये जो बुक है ये प्रेजेंट करी गई थी by honourable honourable minister Shri Dharmendra Pradhan. ये श्री धर्मेंद्र प्रधान ने, जो कि हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर हैं of education, skill development and entrepreneurship, उन्होंने ये बुक प्रेजेंट करी थी हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। लेकिन ये बुक को प्रिपेयर और पब्लिश करा गया है by the Indian Council of Historical Research, ICHR। ये आपको बात पता हो, जो कि एक एविडेंस बेस्ड जो कि एक एविडेंस बेस्ड अकाउंट है कि सही मायने में डेमोक्रेसी का ओरिजिन भारत में कैसे हुआ था। अक्सर जो हमारे जो कॉलोनियल पास्ट में अगर हम जाके देखें, हम ईस्ट इंडिया कंपनी की बात उठा के देखें, उनका ये कहना होता, अंग्रेजों का ये कहना होता था कि भी डेमोक्रेसी हमने सिखाई है भारत को, कि भारत को तो डेमोक्रेसी के बारे, लोकतंत्र के बारे कुछ पता नहीं था। लेकिन नहीं, ओरिजिन ऑफ डेमोक्रेसी इंडिया में ही है। तो अमेरिका की आदत है बार बार अमेरिका के जो भी सक्सेसिव प्रेसिडेंट्स आते हैं वो यहाँ पे आके बोलते हैं दैट अमेरिका और भारत का रिश्ता क्या है, oldest democracy and largest democracy, but no, it is India which is the largest as well as the oldest democracy. और इस बात का एविडेंस हम अपने एंशिएंट हिस्ट्री में उठा के देख सकते हैं और इसको बहुत साइंटिफिकली पब्लिश करा है आईसीएचआर ने इस किताब में। यह बात पता हो कि यह किताब आईसीएचआर के द्वारा पब्लिश की गई है। चलिए, सो ये था आज का लेक्चर। बहुत हमने जल्दी से ये बातें डिस्कस करी G20 के बारे। जाने से पहले आपको यही बताना चाहता हूं हमारे Prelims Crash Course के बारे, संभव Prelims Crash Course, इस एडवर्टाइजमेंट के बारे काफी टाइम से आप सुनते आ रहे होंगे। 28 नवंबर को हमने अपना ये प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स शुरू किया था और 30 अप्रैल 2023 तक ये क्रैश कोर्स हमारा चलेगा। सेवन ट्रिपल नाइन अभी डिस्काउंट चल रहा है, तो यदि आप क्विकली अपने स्टैटिक और करंट अफेयर्स कंसेप्ट को रिवाइज करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस के माध्यम से हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, इंडिविजुअल teachers के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो इस क्रैश कोर्स का जरूर फायदा उठाएं। यहाँ पे 4000 से ज्यादा क्वेश्चंस भी आपको प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। और यदि आपको कोई क्रैश कोर्स की जरूरत नहीं है लेकिन आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं, because अभी सही टाइम है एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने का, तो आप हमारी Prelims Test Series for UPSC 2023 इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर पे कॉल कीजिएगा, आपको पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी असिस्टेंस यहां पे दी जाएगी। मैं लेता हूं आपसे इजाजत, मिलूंगा आपको बहुत जल्द। आप अपना ध्यान रखें और पढ़ते रहें। जय हिंद।